Hello everyone, welcome to my channel. Please subscribe Pragatipath and press the bell icon to stay updated. आज हम लोग यहाँ पर देखने जा रहे हैं बेसिक ग्रामर सीरीज का चैप्टर verb. इसके पहले हम लोगों ने तीन वीडियोस देखे हैं। नाउन का सिर्फ एक पार्ट में हम लोगों ने कंप्लीट किया था विद रूल्स। सेकंड हम लोगों का चैप्टर जो था वो प्रोनाउन का था, जो दो पार्ट्स में हम लोगों ने कंप्लीट किया है। और ये हम लोगों का बेसिक इंग्लिश ग्रामर सीरीज का थर्ड पोर्शन है verb. सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है ये। ये हमारी तैयारी शुरुआत से इस तरीके की हो रही है जो IBPS, SSC, CGL, SSC, CHSL, railway, CTET, MPTET, कोई भी आपका एग्जाम हो कॉम्पिटिटिव, उसके लिए ये आपकी बेसिक इंग्लिश ग्रामर सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हम लोग ये पूरा करने वाले हैं। यहाँ पर आपका दिया हुआ है इंस्टाग्राम हैंडल और ये दिया हुआ है pragatipath 247 टेलीग्राम का चैनल है, आप चाहें तो इसे ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दी रहेगी। वीडियो हमारा ये तीन पार्ट्स में रहेगा verb का चैप्टर, क्योंकि verb एक बड़ा चैप्टर है तो इसमें टेंस वगैरह भी कवर होते हैं। पहला चैप्टर ये वाला जो हमारा वीडियो है ये verb definition और इस, इसके टाइप्स पे रहेगा। टाइप्स का मतलब है आपका main verb क्या है, helping verb, transitive, intransitive, be verbs किन्हें कहते हैं, auxiliary verb, modal verbs, ये सारी चीजें इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। सेकंड वीडियो जो आपका रहेगा उसमें सब्जेक्ट verb अग्रीमेंट देखेंगे, सात रूल्स आपको मिलेंगे और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स अबाउट verbs, ठीक है। और तीसरा जो हम लोगों का होगा वीडियो उसमें पूरा का पूरा टेंस कवर करेंगे। तो आप लोग अभी तक अगर इस चैनल से जुड़े हुए नहीं हैं तो जल्दी से जुड़ जाइए। पूरी बेसिक से आपकी इंग्लिश ग्रामर यहाँ पर कवर की जा रही है। इसके बाद हम लोग डीप डाइव भी करेंगे हर एक चैप्टर पे, रूल्स सारे बहुत ही डिटेल में देखेंगे, लेकिन अभी ये थोड़ा थोड़ा सा ओवरव्यू चल रहा है हर एक पार्ट ऑफ स्पीच का, ठीक है। चलिए आ जाते हैं verb के चैप्टर पर। डेफिनेशन ऑफ verb. सबसे पहले तो कोई भी चीज आप पढ़ते हैं उसकी डेफिनेशन जानना जरूरी है, उसका इंट्रोडक्शन। तो देखिए क्या है, a verb is doing word that shows an action, an event और अ स्टेट। verb एक वर्ड है जो एक्शन को शो करता है, किसी इवेंट को शो करता है या फिर एक अवस्था को शो करता है, ठीक है। अ सेंटेंस में either have main verb, a helping verb और बोथ। कोई भी सेंटेंस है उसमें एक मुख्य क्रिया रहेगी, क्रिया और एक सहायक क्रिया रहेगी, या फिर दोनों भी हो सकती हैं। In other words, a verb is a word that informs about an action, an existence of something और एन अकरेंस। कोई एक्शन, कोई चीज अगर एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है, और आ, कोई घटना घटित हो रही है, इस चीज को जो वर्ड डिफाइन करता है उसी को कहते हैं verb. The verb is the main word in sentence. No sentence can be completed without without a verb. कोई भी सेंटेंस अगर आप verb ना लगा के देखो, किसी भी सेंटेंस से आप verb गायब करके देख लो, क्या वो सेंटेंस कंप्लीट हो पाएगा? नहीं हो सकता। और मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी कि अगर आपसे कोई पूछता है कि verb का एक एग्जाम्पल दीजिए, तो आप किस तरीके से देंगे? आप इसको एक मिनट अपने मन में लाइए, तब तक मैं आपको नेक्स्ट चीज बताती हूँ। The word verb derived from the Latin word verbum. Examples पे चलते हैं। Jacob walks in the morning, तो ये एक यूजुअल एक्शन है, ठीक है। दूसरा क्या है, Mike is going to school, a condition of action. तो ये दोनों चीजें हैं। अब मैंने पूछा था आपसे कि verb का एग्जाम्पल क्या हो सकता है। मान लीजिए हम लोग एक verb लेते हैं डांस, तो हम इसको क्या बोलेंगे? ये verb रहेगी टू डांस, ठीक है। आप कोई भी verb विदाउट टू आप नहीं लिख सकते हैं कि डांस एक verb है, no, to dance is a verb, not only dance, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। यहाँ पर types of verbs, कुछ examples आपको दिए हुए हैं। एक्चुअल में इन सभी के आगे टू होना चाहिए था। Types of verb, action verb, action verb को ही main verb कहते हैं। Action verb is of two types, दो प्रकार की होती है, transitive verb और intransitive verb. आपने hindi में पढ़ा होगा transitive verb जो होती है इसको कहते हैं सकर्मक क्रिया, सकर्मक, ठीक है। और intransitive verb जो होती है इसको कहते हैं अकर्मक। तो नाम से ही साफ हो रहा होगा कि ये क्या कहती है, बाकी डिटेल्स मैं अभी आपको बताऊंगी। सेकंड क्या है, helping verb, third linking verb, regular and irregular verb और modal verbs. तो ये सारे types of verb यहां पर कवर होंगे। फर्स्ट पे आते हैं action verb या जिसे कहते हैं main verb. Main verbs और action verbs are used to express action, something that an animal, a person और a thing does. In each of following sentences we only have a main verb. कोई भी जो action verb है, कोई भी एनिमल, पर्सन या फिर कोई भी चीज कुछ भी कर रही है, तो जो जिस वर्ड ने उसे एक्सप्रेस किया है उसको बोलेंगे action verb. In each of the following sentences we only have a main verb. Examples के तौर पर आप देख सकते हो the sun shines, यहाँ पर शाइन्स क्या हो गया, main verb. सेकेंड है the horse नेज, नेज का मतलब होता है हिनहिनाना, ठीक है। द मंकी जंप्स, तो इनमें शाइन्स, नेज और jumps, these are main verbs या फिर action verbs. ये देख सकते हैं आप पिक्चर्स, इस पिक्चर में सारी की सारी main verb दी हुई हैं। Types of action verb, action verb, transitive verb और intransitive verb. जैसे कि मैंने आपको बताया था transitive को क्या बोलते हैं, सकर्मक, ठीक है, पहले एक बार डेफिनेशन देखते हैं, फिर मैं आपको शॉर्ट में बताती हूँ। A transitive verb expresses an action directed towards a person, place or thing. The action expressed by a transitive verb passes from the doer or the subject to the receiver of the action. Words that receive the action of a transitive verb are called objects. Simply कहने की बात यह है, ऐसी क्रियाएं या ऐसे सेंटेंसेस जिनमें एक ऑब्जेक्ट दिया हो, एक कर्म दिया हो, उन्हें वहां पर जो verb लगी होती है उन्हें कहते हैं transitive verbs या फिर सकर्मक क्रिया। ठीक है, transitive verbs में मेनली होता क्या है कि जो verbs होती हैं इनके एक्शन को रिसीव करने के लिए एक ऑब्जेक्ट भी दिया रहता है। वही चीज यहाँ पे दी है, word that receive the action of a transitive verb are called object. तो जहां पर ऑब्जेक्ट प्रेजेंट होगा जिस verb में, वो कहलाएगी transitive verb. ध्यान रखिएगा। एग्जाम्पल के तौर पर क्या है, the teacher made the question paper, Peter cut the cake. तो यहाँ पर देखो काटने का एक्शन किस पर हो रहा है, केक पर। ठीक, मेड बनाने का एक्शन किस पर हो रहा है, क्वेश्चन पेपर पर। तो ये क्या होगी, intransitive verbs. नेक्स्ट देखिए intransitive verbs क्या है। A verb which does not need an object to make complete sense is called an intransitive verb. इसे कहते हैं अकर्मक क्रिया। और दूसरी बात क्या होती है यहाँ पर, नो ऑब्जेक्ट, नो ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं अकर्मक क्रिया, जहां पर ऑब्जेक्ट अनुपस्थित होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि कुछ ऐसी verbs भी होती हैं जिनमें आपको ऑब्जेक्ट की नीड ही नहीं होती है। An intransitive verb expresses action or tells something about the subject. Without the action passing to a receiver or object, it can stand alone in the predicate because its meaning is complete. तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट के विदाउट ही मीनिंग कंप्लीट हो जाता है, तो ऑब्जेक्ट की जरूरत ही नहीं रहती है। पूरा फोकस यहाँ पर काहे पर रहता है, सब्जेक्ट पर रहता है verb का। ठीक है, तो आ, सच में अगर देखा जाए तो कुछ verbs ऐसी होती हैं जिनके लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत ही नहीं होती। जैसे कि यहाँ पर है जॉग्स और लुक्स। अब कोई जॉगिंग करता है, इसमें हम ऑब्जेक्ट कौन सा ही लगा सकते हैं, कोई नहीं लगा सकते। जैसे कि अगर कोई बोले कि आ, मैंने सांप को डंडे से मार दिया, तो किसको मार दिया, सांप को। यहाँ पर मार दिया के साथ में किसको लग सकता है। लेकिन अगर हम कहते हैं कि आ, रीमा ने डांस किया या रीमा ने नृत्य किया, तो इसमें हम किसको या फिर ऑब्जेक्ट जैसा कोई यहाँ पर काम हो ही नहीं सकता है। तो ऐसी क्रियाएं भी होती हैं, कौन कौन सी होती हैं ये भी मैं आपको बताती हूँ आगे। intransitive verb में देखिए, यहाँ पर देखिए मैंने ये थोड़ा सा आपको दिखाने की कोशिश भी यहाँ पर की है। What laughed what, nothing, the pirates laughed heartily. यहाँ पर कोई भी ऑब्जेक्ट हो ही नहीं सकता था। अब जैसे ये क्या है transitive verb में फाउंड what, तो फाउंड में यहाँ पर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम लोगों को मिल जाता है। The pirates found the treasure, तो यहाँ पर ट्रेजर मिल गया है, तो यहाँ पर क्या हो गया, मिला क्या, ट्रेजर मिला। यहाँ पर लॉफ्ड क्या, कुछ भी नहीं ना, तो ये हो गया अकर्मक, कर्म की जरूरत नहीं है, कर्म हो ही नहीं सकता वहां पर।
Helping verbs. Helping verbs are also called auxiliary verbs. An auxiliary verb extends the main verb by helping to show time, tense and possibility. The auxiliary verbs are be verbs, have and do. They are used in continuous and perfect tenses. Linking verb, verbs work as main verbs in the sentence, but auxiliary verbs help main verbs. कुछ समझ आया यहाँ पर? नहीं? तो यहाँ पर मैं बताती हूँ। देखिए, जो हेल्पिंग verbs होती हैं ये मुख्य क्रिया की सहायता करती हैं। इन्हें auxiliary verbs भी कहते हैं। जो आप auxiliary verb पढ़ते होंगे वो हेल्पिंग verb भी कहलाती हैं। तो अब modal verb से भी यहाँ पर कुछ कनेक्शन है। auxiliary verb कितने टाइप की होती हैं, तो auxiliary verbs भी दो टाइप की होती हैं, एक प्राइमरी हो जाती है और एक हो जाती है मॉडल ऑक्सिलरी। उसके बारे में भी मैं अभी आपको बताऊंगी। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जो auxiliary verbs है वो main verb की हेल्प किस तरीके से करती हैं, टाइम को शो करने में, टेंस को बताने में या फिर पॉसिबिलिटी में। अब जैसे कि auxiliary verb is है, आर है, वॉज है, वर है, ये सारी चीजें एक तरीके से आपको टेंस भी बताती हैं, है ना। टाइम कि क्या, क्या टाइम बीत चुका है या फिर टाइम आने वाला है या फिर टाइम विल लगागा लगेगा, तो मतलब फ्यूचर का टाइम के बारे में बात कर रहा है। पॉसिबिलिटी, अगर आप कैन की बात कर रहे हो, मे की बात कर रहे हो, ये सारी चीजें पॉसिबिलिटी को दिखाने के लिए यूज की जाती हैं। The auxiliary verbs are be verbs. Be verbs कौन कौन सी होती हैं पता है किसी को? बी verbs जो होती हैं वो यही सारी verbs होती हैं, is, am, are, was, were, been और बीइंग। बीन और बीइंग भी है, is, am, are, was, were, been और बीइंग, ठीक है, ये बी में ही लग जाता है। तो ये हैव और डू, ये सारी होती हैं। तो they are use in continuous and perfect tenses, continuous और परफेक्ट टेंसेस में यूज होती हैं। अभी मैं आपको linking verbs के बारे में भी बताऊंगी। जो linking verb होती हैं वो किसी सेंटेंस में main verb की तरह वर्क करती हैं, लेकिन जो auxiliary verb होती हैं ये main verb की हेल्प करती हैं, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था। हेल्पिंग verbs नाम से ही जाहिर होता है कि ये हेल्प करती हैं। examples हैं, Alex is going to school, they are walking in the park. तो ये जो इज है ये गोइंग की हेल्प कर रहा है, आर वॉकिंग की हेल्प कर रहा है। ये एक तरीके से टाइम को और टेंस को शो कर रहा है। हेल्पिंग verbs कौन कौन सी हैं यहाँ पर देख लीजिए आप, टोटल कितने टाइप की हो सकती हैं ये तो देख लीजिए सामने हैं आपके, ठीक है। तो इसमें से इनमें ऑक्सिलरी भी सारी आ गई।
लिंकिंग verb किन्हें कहते हैं? A linking verb connects the subject with a word that gives information about the subject, such as condition or relationship. Linking verb subject को एक ऐसे वर्ड से कनेक्ट करता है जो सब्जेक्ट के बारे में कोई इंफॉर्मेशन दे रहा हो, किसी अवस्था के बारे में या फिर किसी संबंध के बारे में कोई इंफॉर्मेशन दे रहा हो। They do not show any action, कोई भी एक्शन वो नहीं शो करता है लिंकिंग verb. अभी एग्जांपल बताऊंगी तब आप समझ जाएंगे। They simply link the subject with the rest of the sentence. वो जो सब्जेक्ट है उसको बाकी पूरे सेंटेंस जो बचा हुआ है उससे कनेक्ट करने का, लिंक करने का काम करता है। ये सारे आपको जो है action verb, helping verb, linking verb सारे नाम से ही पता चल रहे हैं, बट मैं एक डिटेल्ड फॉर्म में आपको बता रही हूँ जिससे कोई भी एक पोर्शन छूट ना जाए, ठीक है। तो linking verbs explain a link between the subject of the sentence and a noun और adjective being, being linked to it. Example क्या है? Flowers are bright, diamond is the hardest substance. तो ये द फ्लावर्स हैं और ब्राइट, यहाँ पर किसी भी main verb की जरूरत थी नहीं, इसने क्या किया, सब्जेक्ट को ब्राइट से जोड़ दिया। फूल कैसे हैं, ब्राइट हैं, तो फ्लावर्स को ब्राइटनेस से उसने जोड़ दिया है। Diamond is the hardest substance, ये हो गया। अब कुछ एग्जाम्पल और भी, एक अच्छा सा एग्जाम्पल यहाँ पर मैंने लिया है, they are a problem, they are a problem. The word are is linking verb, ये लिंकिंग verb है। ये क्या कर रहा है, दे को अ प्रॉब्लम से कनेक्ट कर रहा है, लिंक कर रहा है। तो ये एक रिलेशनशिप शो कर रहा है दे और प्रॉब्लम के बीच। The most common linking verbs are the forms of verb to be. Verb to be के फॉर्म में मोस्टली लिंकिंग verbs होते हैं। बस ये verbs तो सारे सेम ही हैं लगभग, मतलब जैसे हेल्पिंग verb हो गया आपका, ऑक्सिलरी हो गया, मॉडल हो गया, लिंकिंग हो गया, लेकिन इनमें क्या-क्या अंतर है? इनमें कुछ अंतर ऐसा नहीं होता है, सब्जेक्ट के और कंडीशन के हिसाब से ही अंतर होता है इन सभी verbs में। लिंकिंग verbs यहाँ पर आप देख सकते हैं, सब्जेक्ट है ही इज, क्या है, एक लिंकिंग verb है, और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या है, अ मॉन्स्टर। तो ये एक तरीके से लिंक कर रहा है सब्जेक्ट को और अ मॉन्स्टर को, ठीक है। आ, बाकी नीचे क्या लिखा हुआ, ही लुक्स स्टनिंग, तो यहाँ पर ये लुक्स जो है ये भी लिंकिंग verb के रूप में काम करेगा। मोस्ट कॉमनली कौन से यूज होते हैं, जो verb टू बी के फॉर्म में होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, जो भी examples यहाँ पे लिखे हुए हैं, be, being, am, is, are, was, were.
अब आता है रेगुलर एंड irregular verbs. इसमें क्या होता है, regular verbs form their past and past participle forms by adding ed, examples are given. मतलब जो regular verbs होती हैं उनमें पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म जो होते हैं, यानी सेकंड और थर्ड फॉर्म, इनमें केवल सिंपली ईडी लगा दिया जाता है। जैसे कि डांस है, पेंट है, वर्क है। देख रहे हो आप लोग, dance, danced, painted, painted, worked, worked. तो पास्ट और past participle second third forms सिर्फ ईडी लगा के होती हैं। irregular verbs कौन से होते हैं? Irregular verbs form their past and past participle forms in different ways, यानी सेकंड और थर्ड फॉर्म डिफरेंट होते हैं उसमें। जैसे कि there are mainly three types of irregular verbs. पहला क्या है? Verbs in which all the three forms are same. ठीक है, जैसे कि पुट है, पुट की तीनों फॉर्म सेम होती हैं। फर्स्ट वाले में एक ये भी आती है रीड, तो इसकी second form third form read read होती है, स्पेलिंग आर ई ए डी ही रहती है तीनों में, बट प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट होता है, रीड रेड रेड। ठीक है, सेकंड क्या आता है? Verb in which two of the three forms are the same, जैसे कि सिट सैट सैट। थर्ड क्या है? Verbs in which all three forms are different, जैसे कि ड्रिंक ड्रैंक ड्रंक। तो ये इरेगुलर हो गए। Some verbs can be both regular and irregular. कुछ verbs हैं जो रेगुलर भी हैं और irregular भी। जैसे कि पहला क्या है? Burn burnt burnt, burn burned burned, यानी कि आप बर्न का ये फॉर्म भी ले सकते हो, बर्नट वाला ये इरेगुलर के फॉर्म में हो गया, बर्नड बर्नड यानी सिर्फ ईडी लगा हुआ है तो रेगुलर हो गया। ड्रीम ड्रेम्ट ड्रेम्ट और ईडी भी लगा के बना सकते हो। लीन, ठीक है, टी लगा के भी बना सकते हो और ईडी भी। लर्न, लीप, स्मेल। तो ये आप एक बार ठीक से देख लीजिए, क्योंकि शायद कुछ इसमें आपको कंफ्यूजन होती हो कभी कि लर्न है इसमें ईडी लगेगा या फिर टी लगेगा। तो क्या हो गया, रेगुलर रेगुलर दोनों हैं, दोनों चीजें सही हैं। ये कुछ regular verbs और यहाँ पर दी हुई हैं आपको डीपली इस बात को समझाने के लिए। ठीक है, verbs दी हैं रिस्पेक्ट प्रेजेंट टेंस में, verbs दी हैं रिस्पेक्ट प्रेजेंट टेंस में क्या होगा, रिस्पेक्ट या फिर रिस्पेक्ट, प्रेजेंट पार्टिसिपल में रिस्पेक्टिंग, पास्ट टेंस में रिस्पेक्टेड और पास्ट पार्टिसिपल, यानी कि पास्ट पार्टिसिपल का मतलब होता है verb की थर्ड फॉर्म, प्रेजेंट पार्टिसिपल का मतलब होता है verb की आईएनजी फॉर्म, तो ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, और ये इसका जो हम लोगों का verb का तीसरा पार्ट रहेगा टेंस, उसमें मैं पूरा आपको टेंस कवर करवाऊंगी। अगर आपका टेंस बेसिक से क्लियर नहीं है, प्रेजेंट टेंस के सारे पार्ट जो हैं और पास्ट के और फ्यूचर के, कंटिन्यूअस, इंडेफिनिट, सारी चीजें वो उसमें मैं बताऊंगी उस पार्ट में।
Irregular verbs भी यहाँ पे कुछ दी हैं। आप कुछ देर पॉज करके वीडियो को ये देख सकते हैं, ठीक है। मैं आगे इसमें बढ़ती हूँ। Modal verbs, modal verbs क्या होते हैं? जो auxiliary verbs मैंने आपको बताया हेल्पिंग verb, उनमें modal verb भी होते हैं। Auxiliary verbs दो टाइप के होते हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरी और मॉडल ऑक्सिलरी। उसमें से मॉडल ऑक्सिलरी के बारे में अब हम लोग जानने जा रहे हैं। A modal verb is a kind of an auxiliary verb. It assists the main verb to indicate possibility, potentiality, ability, permission, expectation. The modal verbs are can, could, must, may, might, ought to, shall, should, will, would, need और डेयर। यहाँ पर नीड और डेयर का यूज थोड़ा सा अलग होता है। एक अलग से वीडियो बनाकर मैं आपको इसका यूज अच्छे से बताऊंगी। यहाँ पर मैं थोड़ा सा शॉर्ट में बता देती हूँ। अगर इन वर्ड्स के आगे नॉट लगाते हैं तो यूं लिख देते हैं, मतलब जो डेयर और, अ, नीड है इसको हम लोग auxiliary verb के रूप में यूज कर सकते हैं कोई नेगेटिव सेंटेंस में। जैसे कि हम लोग विल को, शुड को, कैन में आगे नॉट लगाते हैं, कैन नॉट को अगर लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं। तो नेगेटिव सेंटेंसेस में हम लोग इस तरीके से लिखते हैं नीड और डेयर को, जैसे कि he needn't do this, I daren't go there. अब modal verbs यहाँ पर examples देख लीजिए। I may want to talk to you again, they must play the best game to win. ये देखिए यहाँ पर पॉजिटिव दिए हुए हैं modal verbs जो हैं, और यहाँ पर जो है नॉट लगाकर किस तरीके से बनेंगे वो दिया हुआ है। शैंट, शैल को नॉट लगाकर यहाँ पर इस तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। विल का ये ऐसा नहीं है कि कुछ बहुत दूर, अ, लिखा हुआ है, सामने ही सामने सारी चीजें लिखी हुई हैं। आप ध्यान से देख लीजिए कि किस तरीके से इनका बनाते हैं। So these are the social media handles, Instagram and Telegram. Telegram पर एक चैनल बना हुआ है pragatipath क्विज, अगर आप क्विज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पर आपको सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलते रहते हैं। If you like the video, please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.